अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आप पाकिस्तानी रिकॉर्ड तोड़ ड्रामास के बारे में जानेंगे जो पिछले दो सालों से ड्रामा इंडस्ट्री पर राज कर रहे हैं। इन ड्रामास को देखने के बाद यकीनन आपको मालूम हो जाएगा कि एक आम ड्रामे और रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामे में फ़र्क कहाँ है। आम ड्रामा सिर्फ एक बार देखा और फिर भुला दिया जाता है, जबकि ये ड्रामास मुसलसल गॉसिप्स का हिस्सा हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ड्रामा सीरियल अलिफ। अलिफ एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामा था जिसने पाकिस्तान के साथ साथ बैरून मुल्क भी बेपनाह शोहरत समेटी। कल्ब मोमिन ये ड्रामे का मरकज़ी किरदार है जिसका बचपन तुर्की में गुजरा है। कल्ब मोमिन एक कामयाब फिल्म डायरेक्टर है। इसकी बनाई हर फिल्म कामयाबी के नए झंडे गाड़ती है। हर हीरोइन इसकी तवज्जो हासिल करना चाहती है। कल्ब मोमिन के नज़दीक औरत एक शो पीस से ज़्यादा नहीं है और इसका इजहार इसकी फ़िल्मों में बखूबी होता है। मोमिना सुल्तान ये ड्रामे की मरकज़ी हीरोइन है। एक गरीब ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की जो शोब्स की दुनिया में कदम रखने के लिए जद्दोजहद कर रही है। वो इस काम को पसंद नहीं करती, लेकिन अपने घर की गाड़ी चलाने के लिए उसे इस राह पर चलना ही है। मोमिना ख़ताती में भी दिलचस्पी रखती है। हुस्न जहाँ ये कल्ब मोमिन की वालदा है और अपने वक्त की एक नामी गिरामी अदाकारा है। सुल्तान ये मोमिना का वालिद है और एक ज़माने में ये हुस्न जहाँ का मेकअप आर्टिस्ट रह चुका है। अब्दुल अला ये कल्ब मोमिन के दादा हैं और बेहतरीन ख़तात। इनका ताल्लुक़ तुर्की से है। अलिफ का मौजू नया नहीं है, इसमें मजहबी पहलू नुमाया है। ड्रामा सीरियल पहली सी मोहब्बत। पहली सी मोहब्बत ला हासिल मोहब्बत की दास्तान है। ये एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। ड्रामा सीरियल फ़ाइज़ इफ्तिखार ने लिखा है और हिदायतकारी अंजुम शहजाद ने दी है। ये 2021 की सबसे बड़ी ड्रामा सीरियल्स में से एक थी, जिसकी कहानी दो मोहब्बत करने वालों रक्शी यानी माया अली और असलम यानी शहरियार मुनव्वर के गिर्द घूमती है, जो इस हद तक प्यार करते हैं कि वो एक दूसरे के बगैर रहना नहीं चाहते। पूरे ड्रामे के दौरान असलम और रक्शी की मोहब्बत आंख मचोली खेलती रहती है। पहले रक्शी के बाप की शादी की वजह से कभी रक्शी असलम के साथ फरार होने का मंसूबा ऐन वक्त पर बदल देती है, फिर कभी असलम के मामू की तबीयत ख़राब होने के बायस। इस आंख मचोली का अंजाम इन दोनों के लिए अच्छा नहीं निकला। ये जुदा हो गए, सालों बाद मिले मगर फिर ना मिल सके। ड्रामा सीरियल खानी। खानी ड्रामा ने जियो टीवी पर नशर होकर एक तारीख रकम की थी, क्योंकि इससे पहले ऐसा ड्रामा नहीं दिखाया गया जिसमें हीरोइन बहुत ही साबित कदम हो। ड्रामा मिडिल क्लास घराने से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की सनम खान की है, जिसे प्यार से सब खानी बुलाते हैं। खानी जो अपने वालिदैन, दो छोटी बहनों और जुड़वा भाई के साथ कराची के एक इलाके में अपनी पुरसकून ज़िंदगी गुजार रही थी। खानी को ड्रामे के आगाज़ में जितना डरपोक दिखाया गया, उसके जुड़वा भाई सारिम को उतना ही बहादुर और मजबूत शख्सियत का हामिल पेश किया।
खानी के घराने को ड्रामे की पहली किस्त से ही इस सादा अंदाज में पेश किया गया, जिससे आप ख़ुद को इनसे बआसानी जोड़ पाएंगे, जबकि एक मिनट भी ऐसा महसूस नहीं होगा कि ये सब अदाकारी कर रहे हैं। ड्रामा सीरियल मेरे हमसफ़र। मेरे हमसफ़र ड्रामों के हवाले से एक शानदार रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। कहानी एक डरपोक लड़की हाला यानी हानिया आमिर के गिर्द घूमती है, जिसे इसके वालिद ने बहुत छोटी उम्र में छोड़ दिया था और फिर उसके मामू ने उसके साथ बुरा सलूक किया। बाद में उसका कज़न हमज़ा यानी फरहान सईद एक मौक़िफ़ इख्तियार करता है और उससे शादी करता है। शादी के बाद हाला को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ा। इसमें हानिया आमिर और फरहान सईद मरकज़ी किरदारों में हैं, जबकि सबा हमीद, वसीम अब्बास, समीना अहमद, सोया नासिर और तारा महमूद मुआवन किरदारों में से हैं। ड्रामा सीरियल दोबारा। ड्रामा सीरियल दोबारा को एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल कहा जा सकता है, क्योंकि इस ड्रामे में कुछ मुख्तलिफ दिखाया जिसकी मिसाल नहीं मिलती। दोबारा में हदीका कियानी एक बेवा यानी मेहरुन्निसा का किरदार अदा कर रही हैं, जो अपने शौहर नुमान एजाज़ की मौत के बाद अपनी ज़िंदगी अपनी शराइत पर गुजारने के लिए आज़ाद हैं। ड्रामे की कहानी मेहरुन्निसा की जद्दोजहद और इसकी मुखालफत के गिर्द घूमती है, जिसका इसे अपने ख़ानदान और मुआशरे दोनों की जानिब से सामना करना पड़ता है। जब वो ख़ुद से उम्र में बड़े शौहर के इंतकाल के बाद ख़ुद को दरियाफ़्त करते हुए अपनी ख्वाहिशात का ताक़ुब करती है और मरहूम शौहर की जानिब से आयद की जाने वाली तमाम पाबंदियों का ख़ात्मा कर देती है। बहुत छोटी उम्र में ख़ुद से कहीं बड़े शख्स से शादी के बाद ख़ुद को खो देने वाली अब अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ एक दिलकश नौजवान माहिर यानी बिलाल अब्बास के साथ शुरू करती है, जो इसकी उमंगों की कदर करते हुए उसे जीत जाता है। मेहरू के बच्चे इस सूरत हाल से बहुत मायूस हैं, लेकिन वो अपनी ज़िंदगी में दखल की इजाज़त किसी को नहीं देती। ड्रामा सीरियल दीवानगी। दीवानगी अपनी मुनफरिद स्टोरी की वजह से रिकॉर्ड ब्रेकिंग रहा। इस ड्रामे को गैर मामूली तौर पर सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है। इसके अलावा दीवानगी ड्रामे की आखिरी किस्त को यूट्यूब पर सिर्फ 48 घंटों में तकरीबन 50 लाख से ज़ायद अफराद ने देखा था। इस ड्रामे ने सामईन को पहली किस्त से ही अपने सहर में जकड़ा हुआ था। जैसे जैसे ड्रामा अपनी मंजिलें तय करता हुआ आगे बढ़ता गया, वैसे वैसे लोगों का जम खफीर भी इसके साथ बढ़ता चला गया। ड्रामे की कहानी, सस्पेंस मुकालमों की अदायगी और लाइट म्यूज़िक ने ड्रामे के सामईन को टीवी स्क्रीन से दूर नहीं होने दिया और इसी वजह से ड्रामे की रेटिंग भी टॉप पर रही। दानिश तैमूर और हिबा अली मेन रोल में है। ड्रामा सीरियल हम सफ़र। हम सफ़र पाकिस्तान का वाहिद रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामा है जिसको तीन ज़बानों में डब किया गया। ये ड्रामा फ़रहत इश्तियाक के नावल पर मबनी था, जबकि इस ड्रामे के हिदायतकार सरमद खोसट थे। इस ड्रामे की कहानी एक शादीशुदा जोड़े के गिर्द घूमती है। ड्रामा हम सफ़र के नुमाया किरदारों में माहिरा खान, फवाद अफजल खान, अतीका ओढ़ो, नवीन वक्कार, नूर हसन, सारा कशफ, बहरोज़ सब्ज़वारी और हिना ख्वाजा बयात शामिल हैं। ड्रामे में फैमिली मेम्बरान को एक कपल के दरमियान गलत फहमियाँ पैदा करते और इन्हें जुदा करते दिखाया गया है।
ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो। मेरे पास तुम हो ने ड्रामा इंडस्ट्री के सब रिकॉर्ड ब्रेक कर दिए। ड्रामे की कहानी महविश नामी एक ऐसी औरत के गिर्द घूमती है जो पैसे के लालच में अपने शौहर दानिश से बेवफाई करके शहवार नामी एक अमीर बिजनेसमैन से दूसरी शादी करने के वादे पर अपने शौहर और बेटे को छोड़कर चली जाती है। मगर शहवार जैसा नज़र आता है, हकीकत में ऐसा नहीं होता। वो महविश से शादी का वादा भी पूरा नहीं कर पाता और यहीं से ड्रामे की कहानी एक नया मोड़ इख्तियार कर लेती है। फनकारों में हुमायूं सईद, अदनान सिद्दीकी, आयज़ा खान, सवेरा नदीम और हिरा मानी शामिल हैं। ड्रामा सीरियल जलन। जलन में आप देखेंगे कि किस तरह से आपको ज़िंदगी दूसरा चांस देती है, लेकिन आपके हवास सलामत नहीं रहते। इस ड्रामे का मरकज़ी किरदार निशा है, जिसे मिनाल खान ने अदा किया है। जलन ड्रामे में एक साली अपनी बहनोई से ताल्लुक़ बनाती है, बहन को तलाक दिलवाती है, फिर खुद शादी कर लेती है। इस मौके पर मिनाल खान ने बात काटते हुए कहा कि जब ये ड्रामा नशर होना शुरू हुआ तो अवाम ने खुद ही फैसला कर लिया कि ये साली और बहनोई की कहानी है, लेकिन ये एक ज़िद्दी लड़की की कहानी है जिसको वो सब चाहिए होता है जो वो दूसरों के पास बेहतरीन देखती है। ड्रामा सीरियल खुदा और मोहब्बत। खुदा और मोहब्बत दो अरब से ज़्यादा व्यूज़ हासिल करने वाला पाकिस्तानी रिकॉर्ड ब्रेकिंग सीरियल है। ड्रामे की जानदार कास्ट, बेमिसाल प्रोडक्शन, आला मयार, पुरकशिश लोकेशंस, आर्ट और डायरेक्शन पर कहीं भी कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया। 12 फरवरी को इस मेगा सीरियल की पहली किस्त नशर की गई और पहली किस्त ने मंजर आम पर आते ही हर एक को अपने शहर में जकड़ लिया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर यह ड्रामा आते ही छा गया। डिजिटल मीडिया की बात करें तो ड्रामे की पहली ही किस्त को यूट्यूब पर मिलियन व्यूज़ मिले और फिर ड्रामे की मकबूलियत ने पीछे मुड़कर नहीं देखा। यूट्यूब पर महज तीन दिन में इस सीरियल के प्रीमियर पहली किस्त देखने वाले शायकीन की तादाद 10 मिलियन यानी एक करोड़ तक जा पहुंची, जो मुसलसल नंबर वन पोजीशन पर ट्रेंड करती रही। एक करोड़ व्यूज़ का ये संगमेल पहली किस्त के तेज़ तरीन व्यूज़ हासिल करने का एक और मुनफरिद एजाज़ था और करोड़ की व्यूवरशिप दो अरब से ज़्यादा हो चुकी है। उनतीस हफ्तों तक नशर होने वाले इस सीरियल ने पहली किस्त से आखिरी किस्त तक मकबूलियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए। इसके बाद खुदा और मोहब्बत ने पूरी दुनिया से जिस तरह से दाद वसूल की, ये पाकिस्तान के लिए एक और बड़े एजाज़ की बात थी। ड्रामे की कास्ट को तुर्की में भी एजाज़ से नवाजा गया। फरहाद और माही की इश्क की दास्तान ने अरसे पाकिस्तान से निकलकर दुनिया भर से खूब मोहब्बत समेटी। तो ये था हमारा आज का काउंटडाउन, जो कि रिकॉर्ड ब्रेकिंग ड्रामास पर मबनी था। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ। अपना फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।